नगर निगम की टीम द्वारा अवैद कारोबारियों के खिलाब दूसरे दिन भी मंगलवार को कारवाई जाई रखी गई जुनवानी नहरू नगर और पावर हाउस में सड़क किनारे अनाधिकरत रूप से बाजबली आदि लगाकर व्यापार कर रहे लोगों के कबजे हटाए गए शेहर में तेजी से बढ़ रहे अवैद कबजों को खटम करने नगर निगम की टीम द्वारा निरंतर कारवाई की जा रही है कारवाई के दूसरे दिन नगर निगम के राजसों अमले द्वारा जुनवानी नेहरू नगर और पावर हाउस में सड़क किनारे अवैद रूप से बांस बल्ली तिरपाल लगा कर व्यापार कर रहे दुकानदारों के खिला बेद अकली अभियान चलाया गया अव्यान के तहद निगम के दस्ते के साथ चल रही जेसीबी के माद्यम से अवैद कपजों को जमीन दोच किया गया साथ ही सड़क किनारे अनाधिकरत रूप से मास मटन का व्यापार कर रहे दुकानदारों को रग्त समझाई दी गई और दोबारा सड़क किनारे अवैद व्यापार करते पाए जाने पर कारवाई के लिए तयार रहने को भी कहा नगर निगम की टीम में सभी जोन के सायक राजस्व अधिकारी अपने कर्मचारियों के साथ मौजूद रहे निगम की कारवाई को होता दे कुछ कबजे धार्यों ने स्वय में अपने कबजे हटा लिए अव्यान की जानकारी नगर निगम के जनसंपर्ख अधिकारी शरत दुबे ने दी यातायात को सुगम बनाने के लिए नगरपालिक निगम भिलाई द्वारा जी रोट की नीचे जो निगम की सर्विस रोड है उस पे जो ठेले अवैद रूप से रखे हुए हैं साथ ही जो रिसेल के वहां रखकर सड़क बाधा कर रहे हैं उन सबी पे लगातार कारवई चल र है उसको कब कर वह वैं ते उन्हों ने कहा कि हमें एक दिन का समय दीजिए कि हमें एक दिन. निश्चmb तवर chang गएगी और उस पर कारवाही करेगी बाराल नगर निगम का अवैत कबजों को हटाने को लेकर शुरू किया गया अभियान सरानी है वहीं नगर निगम प्रशाशन द्वारा नंदनी रोड में हुए अवैत कबजों को भी हटाने की बाते कही गई थी जिनें फिलाल छोड़ दिया गया है नंदनी रोड में CSP कार्याले से लेकर सीतला मार्केट मोड तक नौन वेंडिंग जोन में धडले से व्यापार किया जा रहा है ऐसी दुकानों में खरीदी करने आई लोगों द्वारा नंदनी रोड मुख्यमार्ग में अपने वाहनों को पार्ग किया जाता है जिससे दुरगटनाओं का अंदेशा हर वक्त यहाँ पर बना रहता है देखना होगा नगर निगम की टीम इन्हें हटाने को लेकर कब और क्या कारवाई करती है Grand Asian News के लिए संजय दुवे